नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। Rajasthan में काफ़ी दिनों से चल रहे सियासी संग्राम को लेकर के पहली बार पूर्व मुख्यमंत्री Vasundhara Raje ने अपना मुंह खोला है और Congress पे वार किया है। उन पे आरोप लग रहा था कि आखिरकार Vasundhara Raje चुप क्यों हैं, क्या है इसके पीछे का माजरा। ये कहा जा रहा था कि वो बैक में रह करके अशोक गहलोत की मदद कर रही हैं, उन्हें वो नहीं चाहती कि सचिन पायलट की एंट्री बीजेपी में हो। तो आखिरकार Vasundhara Raje क्या बोली? उन्होंने ये बोला है कि यह दुर्भाग्यपूर्ण है कि जनता को, यानी Rajasthan की जनता को Congress की अंदरूनी लड़ाई का खामियाजा भुगतना पड़ रहा है और Congress के लोग इसके लिए बीजेपी को जिम्मेदार ठहरा रहे हैं। वो अपने गिरेबान में झांक करके क्यों नहीं देख रहे हैं, पता चल जाएगा। तो इस तरीके से उन्होंने Congress पे वार किया है कि झगड़ा आपका और आप घसीट रहे हैं बीजेपी को। इसके पहले जो डेवलपमेंट हुआ था वो ये हुआ था कि बीजेपी और Congress के विधायकों में मोल भाव को लेकर के तीन चार वीडियो वायरल हुए थे और उसके बाद संग्राम बढ़ गया था। एसओजी में दो एफआईआर हुई थी, जिसमें कि भंवरलाल शर्मा और उधर से गजेंद्र सिंह और एक जो है संजय जैन, इन तीनों का नाम आया था। उधर जो कल मानेसर में Rajasthan पुलिस पहुंची थी, वो संबंधित विधायकों से पूछताछ नहीं कर पाई। कहा जा रहा है कि हरियाणा पुलिस ने उससे पहले घुसने नहीं दिया और तब तक जो है विधायक वहां से निकल चुके थे। इसी बीच में Rajasthan के स्वास्थ्य मंत्री हैं रघु शर्मा, उन्होंने भाजपा को चुनौती दे, दे डाली है और कहा है कि मैं चुनौती देता हूं कि वह उन्नीस विधायकों को अपने चंगुल से मुक्त करे, ऐसा करते हुए सभी Congress में लौट आएंगे। शर्मा ने कह रहे हैं कि विधायकों को यह मालूम है कि अगर लोग उन्हें बिका हुआ देखेंगे तो वो उनसे नज़र नहीं मिला पाएंगे। कहने का मतलब ये कि Congress अभी भी चाहती है कि उन्नीस विधायक वापस आ जाए और एक दूसरे पे ब्लेम गेम चल रहा है, जबकि हकीकत ये है कि दोनों के दामन पे दाग है। बीजेपी जो ये कह रही है कि उसका कोई हाथ नहीं है, हकीकत ये नहीं है, उसका कहीं ना कहीं पर्दे के पीछे हाथ है। और Congress जो ये कह रही है कि नहीं बीजेपी इसके लिए जिम्मेदार है, तो Congress जो है इस, इसके लिए बीजेपी को पूरी तरह से इसलिए जिम्मेदार नहीं ठहरा सकती क्योंकि Congress का अंदरूनी झगड़ा है और सचिन पायलट गुट जो है उन्नीस विधायकों के साथ अलग खेमे में दिख रहा है। तो दिन भर इसको लेकर के बहस और प्रेस कॉन्फ्रेंस का दौर चल रहा है, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि Vasundhara Raje ने पहली बार अपनी चुप्पी तोड़ी। तो आप ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए हमारा digital channel InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना।